नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का है। स्वागत है आपका study iq एजुकेशन प्लेटफॉर्म में। आज जुडिशरी की सीरीज में हम करेंगे राइट अगेंस्ट सेल्फ इंक्रिमिनेशन। हम देखेंगे कैसे article 20 क्लॉज 3 इस राइट की बात करता है और ओवर द टाइम कोर्ट्स की ऐसी क्या जजमेंट्स आई हैं जिसने इस राइट को और ज्यादा स्ट्रेंथन किया है। अगर आप स्टेट जुडिशरी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इसके कोर्सेज आप हमारे यहाँ से परचेस कर सकते हैं। ये कोर्सेज Prelims और Mains दोनों को ध्यान में रखते हुए डिजाइन किए गए हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक के थ्रू आप इनको परचेस कर सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि मेरी सारी वीडियोस अवेलेबल है मेरे टेलीग्राम चैनल पे at the rate Kapil live पे आप मुझे टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। आप मुझे at the rate Kapil Sikka Twitter handle पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं article 20 को। article 20 माना जाता है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट राइट है फंडामेंटल राइट्स के चैप्टर में। एक ऐसा राइट है जिसको सस्पेंड भी नहीं किया जा सकता किसी भी स्टेट ऑफ इमरजेंसी में। अगर हम बात करें article 20 के हेडिंग की तो ये कहता है कि प्रोटेक्शन टू द कन्विक्ट्स। दुनिया में कुछ ही ऐसे डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशंस हैं जहां पे एक कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन दी गई है कन्विक्ट को भी। तो यहाँ पे आप देखेंगे कन्विक्ट को एक कंप्लीट प्रोटेक्शन है। अगर कोई पर्सन किसी भी क्राइम में कन्विक्ट पाया गया है तो उसके पास भी कुछ फंडामेंटल राइट्स हैं। अगर इसका आप क्लॉज 1 पढ़ेंगे तो ये कहता है no person shall be convicted of any offence except for violation of law in the force at the time of commission of the act charged as an offence. मतलब एक्स पोस्ट फैक्टो लॉस की बात कर रहा है। ये एक्स पोस्ट फैक्टो लॉस क्या होते हैं हम एक और वीडियो में चर्चा करेंगे। आज हमारा चर्चा का विषय है 20 क्लॉज 3। 20 क्लॉज 3 कहता है no person accused of any offence shall be compelled to be witness against himself. मतलब कोई भी ऐसा पर्सन है जिसे किसी ऑफेंस में बुक किया गया है, क्या उस वो अपने अगेंस्ट विटनेस नहीं बन सकता? ये क्या मतलब हुआ? मतलब कि अगर उससे पुलिस किसी भी तरह के एविडेंसेस कलेक्ट करना चाहती है तो वो पुलिस को मना कर सकता है। देखते हैं किस किस एविडेंस को वो मना कर सकता है और कैसे पुलिस इन्वेस्टिगेशन को पूरा करते हैं। देखो ये जो प्रिंसिपल बेस्ड है article 20 क्लॉज 3 का प्रिंसिपल बेस्ड है नेमो टेनेट्योर प्रोसीजरे एक्यूजरे सेपिसम। अब आप देखेंगे कि ये कहता है कि no man is obliged to be witnessed against himself. ये लैटिन मैक्सिम है। ये कहता है कि आप अगर कन्विक्ट बन जाते हैं, आप अगर कन्विक्ट हो जाते हैं तो आपको एक विटनेस प्रोटेक्शन भी है कि आप अपने अगेंस्ट विटनेस नहीं बनेंगे। अब ये कैसे कैसे अपने अगेंस्ट विटनेस नहीं बनेंगे ये चीज यहाँ पे मेंशन नहीं है, ये over the time supreme court की जजमेंट से आई है। जैसे एक फेमस केस है Nandini Satpathy versus P L Dani. ये वही नंदिनी सतपथी मैडम है जो एक समय सीएम रह चुकी हैं उड़ीसा की। तो अब इनके साथ क्या होता है कि किसी करप्शन केस में इनको थाने बुलाया जाता है, वहाँ पे इनसे पूछा जाता है, कुछ सवाल किए जाते हैं और ये बोला जाता है कि जो भी सवाल, जो भी आपने जवाब दिए वो सब हमें आप लिख के दीजिए। ये डिनाई कर देती हैं। ये article 20 क्लॉज 3 का प्रोटेक्शन ले लेती हैं। ये कहती हैं कि आप मेरे अगेंस्ट मुझी को विटनेस नहीं बना सकते, यानी मेरे पास कंप्लीट कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है कि आप इस इन्वेस्टिगेशन में मुझे फोर्स नहीं कर सकते किसी भी तरह के कमीशन ऑफ ऑफेंस को या किसी भी तरह के ऑफेंस को एडमिट करने के लिए। मैं आपको राइटिंग में नहीं दूंगी, मैं डिनाई कर रही हूँ इस बात को। तो यही चीज़ यहाँ पे एक प्रोटेक्शन देखा जाता है। जैसे आप देखते होंगे थर्ड डिग्री टॉर्चर देके, बहुत आम है, मारपीट करके थर्ड डिग्री टॉर्चर देके पुलिस सब कुछ निकलवा लेती है, वो भी एक यहाँ पे क्लियर प्रोटेक्शन है। पुलिस इस तरह का कोई भी मेथड यूज नहीं करेगी जिसमें सामने कन्विक्ट को कंपेल किया जा रहा है कि वो अपने ही खिलाफ गवाही दे। तो यही यहाँ पे article 20 क्लॉज 3 बात कहता है। इस केस में कोर्ट ने कुछ डायरेक्शंस दिए पुलिस ऑफिसर्स को या फिर इन जनरल पुलिस डिपार्टमेंट को। ये कहा कि आप किसी भी तरह से एक्यूज को इन्फ्लुएंस नहीं कर सकते, ठीक है, आप उसको फोर्स नहीं कर सकते, इन्फ्लुएंस नहीं कर सकते। उसके पास राइट टू रिमेन साइलेंट है और राइट अगेंस्ट सेल्फ इंक्रिमिनेशन है, वो अपने अगेंस्ट गवाही नहीं देगा और वो चुप भी रह सकता है। पुलिस आपसे कोई सवाल पूछे, आपको उसका जवाब नहीं देना, आप मना कर सकते हैं कि मैं ये जवाब नहीं दूंगा, मेरे पास राइट है चुप रहने का। 20 क्लॉज 3 से राइट आपको मिलता है। साथ ही साथ आपको एक लीगल काउंसिल और एक लीगल रिकोर्स की भी आ, आ, की भी आपको फैसिलिटी दी जाएगी। मतलब आप एक वकील से संपर्क कर सकते हैं, वो आपको एक लीगल रिकोर्स प्रोवाइड करेगा। स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन, पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन, ये उसकी ड्यूटी है कि आपको एक प्रोटेक्शन दिया जाए। और एक और चीज़ यहाँ पे कहा गया था कि वुमेन को कभी भी थाने में समन नहीं करना है क्वेश्चनिंग के लिए। अगर आपको लगता है कोई वुमेन एक्यूज है और आपको उससे सवाल जवाब करने हैं तो आप उनके घर जाके पूछो या फिर आप जहां वो रहती हैं वहां जाइए, ऑफिस जाइए, जो भी आपको लगता है। तो अल्टीमेटली आप थाने में किसी को इस तरह से कॉल नहीं करेंगे, कुछ डायरेक्शंस यहाँ पे दिए गए। तो इससे पता चलता है कि ये राइट अपने आप में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट राइट है। इसके बिना जितने भी कन्विक्ट्स हैं वो अपने fundamental right, right to life को एंजॉय नहीं कर पाएंगे। article 20 को article 21 से पहले इसलिए लिखा गया क्योंकि ये भी एक तरह से राइट टू लाइफ को प्रोटेक्ट करता है, इंश्योर करता है article 20 कि लोग article 21 को या कन्विक्ट्स article 21 को एंजॉय कर पाएं। अच्छा, इसमें कुछ एक्सेप्शन कोर्ट ने समय समय पे दिए। अब जैसे कि अब आप सोच रहे होंगे कि आप फिर को पुलिस किसी भी तरह के एविडेंसेस नहीं कलेक्ट कर सकती, तो फिर पुलिस इन्वेस्टिगेशन कैसे करेगी? इसमें भी कोर्ट आया, Amrit Singh versus state of Punjab में कोर्ट ने क्लियर कहा, देखो जब हम बात करते हैं एविडेंसेस की, अगर वो एविडेंसेस इस तरह के एविडेंसेस है जैसे आपको कोई सैंपल कलेक्शन करना है, सीमन कलेक्ट करना है, हेयर डीएनए टेस्ट करना है, आपको ब्लड सैंपल लेना है, तो वो एविडेंसेस पुलिस कलेक्ट कर सकती है। आइडिया बस यही है कि आप अपने खिलाफ खुद से गवाही नहीं दोगे, लेकिन अगर आपके पास से आपके, आपका घर सर्च करना है, आपके घर में किसी तरह की फोरेंसिक सर्च करनी है तो वो आप अलाउ करोगे, उसको आप डिनाई नहीं कर सकते। यही पुलिस ने, यही कोर्ट ने कहा कि पुलिस के पास कंप्लीट राइट है कि वो आपका थंब इंप्रेशन ले सकती है, किसी भी तरह का स्पेसिमेन ले सकती है, कोई राइटिंग आपकी लिखवा के देख सकती है कि कोई लेटर आपकी राइटिंग से मैच कर रहा हो, या किसी भी तरह का आइडेंटिफिकेशन मार्क वो लिया जा सकता है, ठीक है। तो उसको आप 20 क्लॉज 3 में नहीं यूज करोगे, वो 20 क्लॉज 3 का एक्सेप्शन है, उसका बेनिफिट आपको 20 क्लॉज 3 में नहीं मिलेगा। अच्छा, कुछ और बातें आती हैं अलग अलग टाइम पे कि पॉलीग्राफ टेस्ट का क्या करें, नार्को टेस्ट का क्या करें। इसके लिए कोर्ट बाद में भी आया सेल्वी वर्सेस स्टेट में, कोर्ट ने इसके लिए कहा कि ये टेस्ट भी वायलेटिव है, क्योंकि आप जब ये टेस्ट करते हो तो इसकी कोई क्लियर कट गारंटी नहीं है। इसे अभी हम सेल्वी वर्सेस स्टेट में देखेंगे। और साथ ही साथ कोर्ट ने ये कहा कि डीएनए प्रोफाइलिंग जो है और सिमिलर मेथड्स, जहां पे किसी का डीएनए लिया जाए, किसी का हेयर सैंपल लिया जाए, हेयर स्ट्रैंड लिया जाए, तो वो अलाउड है बिल्कुल, क्योंकि पुलिस इन्वेस्टिगेशन आगे बढ़ाएगी कैसे। यहाँ पे आप किसी को कंपेल नहीं कर रहे, याद रखना यहाँ पे टर्म है कंपेल, कि आप किसी को फोर्स नहीं करोगे कि वो अपने अगेंस्ट गवाही दे। लेकिन हाँ, अगर आप उसके सैंपल से, आप उसके स्पेसिमेन से प्रूव कर पाओ तो वो तो साइंटिफिक प्रूविंग है, तो वो तो बिल्कुल अलाउड है, फोरेंसिक में जाएगा, फोरेंसिक उसको प्रूव कर पाएगी, तो इसका मतलब आपने क्राइम किया है। तो ये चीजें एक्सेप्शन में आती हैं। एक और इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे देखी गई है कि article 20 जो है वो नॉन डेरोगेबल राइट है, ये कोर्ट भी कह चुका है, और बाद में हमने देखा भी है कि article 20 को आप सस्पेंड नहीं कर सकते, ये बियॉन्ड सस्पेंशन है। ये राइट एक ऐसा है जो <clears throat> इमरजेंसी में भी सस्पेंड नहीं होगा, इसे क्लियरली बाद में एक्सप्लिसिटली मेंशन कर दिया गया था। अब इसी के साथ आप देखेंगे एक और चीज है कि सिविल प्रोसीडिंग्स में अगर कोई सिविल केस चल रहा है तो वहां पे आप 20 क्लॉज 3 का डिफेंस नहीं ले सकते, ये केवल क्रिमिनल ऑफेंसेस के लिए यूज किया जाता है। अब यहाँ पे आपने देखा कि कोर्ट एक और एक और केस में कहता है, अगर हम बात करें सेल्वी वर्सेस स्टेट की, Selvi versus state of Karnataka में कोर्ट ने नार्को एनालिसिस टेस्ट को 2015 में नार्को एनालिसिस टेस्ट के लिए काफी कुछ बोला। काफी लंबे समय से नार्को को लेके एक चैलेंज चल रहा था, दो तरह के लोग डिवाइडेड थे, कुछ कहते थे नार्को एनालिसिस से सच पता चलता है, हमने देखा है फेमस आरुषि हत्याकांड में, आरुषि मर्डर केस में, कि यहाँ पे प्रूव नहीं हो पाया कि नार्को का कोई बेनिफिट हुआ या नहीं हुआ। तो कोर्ट ने Selvi versus state of Karnataka में ये बात क्लियर कही कि साइंटिफिक प्रूफ अभी तक हमारे पास नहीं है कि नार्को एनालिसिस टेक्निकली करेक्ट होते हैं या नहीं होते। अभी भी उन्होंने साइट किया, कोर्ट ने कहा कि अगर आप वेस्ट में देखें, वेस्टर्न कंट्रीज में देखें, स्पेसिफिकली यूएसए में देखें, तो वहां पे नार्को एनालिसिस टेस्ट अलाउड नहीं है, क्योंकि वहां की जो साइंटिफिक कम्युनिटी है, जो साइंटिस्ट लोग हैं, उन्होंने कहा हुआ है कि अभी ये बियॉन्ड बियॉन्ड आप कहेंगे क्लैरिटी है कि ये टेस्ट वाकई में सच प्रूव होते हैं, नहीं होते, क्योंकि इसमें देखा जाता है कि एंटी हिस्टामाइन ड्रग्स दिए जाते हैं, सिडेटिव्स दे दिए जाते हैं लोगों को, हिस्टामाइन ड्रग्स दिए जाते हैं, सिडेटिव्स दे दिए जाते हैं, जिसमें वो अपनी कॉन्शियसनेस खो देते हैं। तो कोई गारंटी नहीं है कि आप ऐसे सिडेटिव्स में, इस तरह के नशे में आप जो बोल रहे हो वो सच है या नहीं है। कई लोग इस इस टेस्ट को ओवर पावर भी कर जाते हैं, कॉन्शियसली वो इस टेस्ट में झूठ भी बोल जाते हैं क्योंकि उन पर उन सिडेटिव्स का बहुत ज़्यादा असर नहीं होता, और कई लोग बहुत ज़्यादा डर भी जाते हैं और वो ऐसी स्टेटमेंट्स दे देते हैं जो उन्होंने किया भी नहीं होता। तो कोर्ट ने कहा कि देखो, इसका हमारे पास कोई साइंटिफिक प्रूफ नहीं है कि नार्को एनालिसिस, पॉलीग्राफ टेस्ट और ब्रेन मैपिंग जो है ये टेक्निक बहुत हेल्पफुल है। अगर वेस्ट नहीं प्रूव कर पा रहा, जहाँ पे डेवलप्ड साइंस है, तो अभी हम थोड़ा सा पीछे हैं, तो हमें भी इन टेस्ट को कॉन्शियसली यूज करना चाहिए। तो यहाँ पे तो कोर्ट ने कहा कि अगर आपको इन तरह इस तरह के टेस्ट करने हैं तो कोर्ट का, हाई कोर्ट से परमिशन लेना पड़ेगा। तो अभी क्या है, कोई भी police authority, law and order authority इस तरह के टेस्ट बिना कोर्ट से पूछे नहीं कर सकती, क्योंकि कोर्ट कह चुका है कि ये क्रूअल और इनह्यूमन ट्रीटमेंट है और साथ ही साथ प्राइवेसी का वॉयलेशन भी यहाँ पे होता है। इसलिए अगर कोर्ट ने कह दिया कि हमें लगेगा कि अगर कोई केस पब्लिक इंटरेस्ट का है तो वहां तो हम अलाउ कर देंगे, अदरवाइज हम ये टेस्ट अलाउ नहीं करेंगे। तो सिंपल सी बात ये आती है, आप देखेंगे कि थंब इंप्रेशन देना एक्सेप्शन है, ये ट्वेंटी क्लॉज थ्री में डिफेंस नहीं मिलेगा। स्पेसिमेन एक एक्सेप्शन है। नार्को पॉलीग्राफ जो है वो ट्वेंटी क्लॉज थ्री के प्रोटेक्शन में आता है, मतलब आप पे फोर्सफुली ये टेस्ट नहीं किए जा सकते जब तक कोर्ट की अनुमति नहीं है। तो देखते हैं, अच्छा ये टेस्ट हमने जो देखा, <clears throat> ये जो राइट है वेस्टर्न कंट्रीज में कैसा है इसका। अगर हम यूएसए की बात करें तो यूएसए का फिफ्थ अमेंडमेंट भी कहता है कि किसी भी पर्सन को अपने अगेंस्ट विटनेस नहीं बनने दिया जाएगा, तो ये राइट वहां भी अवेलेबल है। ब्रिटेन के भी कॉमन लॉ में लिखा हुआ है कि किसी भी पर्सन को अपने अगेंस्ट इंक्रीमेशन नहीं करने दिया जाएगा, सेल्फ विटनेस वो नहीं बनेगा, सेल्फ इंक्रीमेशन नहीं होने होगा। तो ये एक ऐसा राइट है जो दुनिया भर के डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशंस में अवेलेबल है और बहुत इंपॉर्टेंट राइट है। इसलिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भी ट्वेंटी क्लॉज थ्री को और article 20 को इन जनरल बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन के साथ रखा गया है, इसीलिए उसको सस्पेंड भी नहीं किया जाता। हमारे UPSC IAS के कोर्सेज मिल रहे हैं, ये फ्लैट 50% डिस्काउंट पे हैं। Prelims 2021-22 के लिए आप इन कोर्सेज को, स्मार्ट कोर्सेज को परचेस कर सकते हैं। ये ऐप और वेब दोनों पे जाके आप परचेस कर पाएंगे। इस तरह की और सीरीज मैं लाता रहूंगा, जुड़े रहिए हमसे। तब until next time, good bye, take care and God bless you all.